अलकजार देखने में कैसी है यह तो मैं बताऊंगा लेकिन सबसे ज़्यादा important चीज है वह इसका driving experience कैसा है वह भी information आपके साथ share करूँगा मैं हूँ आपका host आमित और आप आप देख रहे है आस कार गुर्व सुवात से अगर मैं बात कहूं तो अलकजार केवल आप इसे एक नजर में यह भी कह सकते हैं क्रेटा seven-seater है लेकिन बदलाओ क्या-क्या है अगर इस बारे में बात किया है तो सबसे बड़े बदलाओ तो इसके front area से शुरू हुआते हैं जैसे कि इस headlight unit के उपर के हिसे में tweak है मगर उसी को camouflage कर दिया गया है मैंने तो देखा है तो मैं बता सकता हूँ यहां की lining भी काफी different है यह जोड़ा हुआ ऐसा actual में है यहां पर आपको camera मिल जाता है front में front parking sensors भी मौजूद है यानि around view camera की सुधा भी इसी में मौजूद है और नीचे आपको fog और cornering lamp भी मिल जाता है बतलाओंगा आपको इसके cable front profile के बारे में ही नहीं side के बारे में भी बात करते हैं और फिर बात करते हैं इसके driving experience की सुभात करते है side profile में क्या क्या आपको मिलता में side profile की बात की जाए आपको मिलते है 18 इंच के diamond cut alloy wheel 215 55 profile के tires है Apollo के tires में लगे हुए है originally क्या आएगा यह अभी कहना जल्दवाजी है wheel travel ठीक ठीक सा है कोई दिक्कत नहीं है हाला कि मुझे tire का profile थोड़ा छोटा लगा यह 60 profile होता तो कहीं ज़्यादा अच्छा लगता wheel arch रिखा गया है बिलकुल वैसी जैसे crater में मौझूद है तो आपको उसमें कोई difference नहीं लगेगा difference के वल यही है कि यहाँ पर आपको 18 इंच की profile मिल जाती है अब बात करें आउटसाड रेर व्यू मिल जाता है इसी पर नीचे आपको एराउंड व्यू कैमरा भी मिल जाता है साथ ही पडल लेंप की सुधा भी उपलब्द है टर्न इंडिकेटर भी इसी पर आपको मिल जाते है प्रोफाइल देखने में अच्छा लग रहा है एक बड़ी चीज जो कोई शिकायत नहीं है यह दरवाजा भी अब पिछले क्रेटा के दरवाजे से बड़ा हो गया और ग्लास एरिया भी बड़ा हो गया है चुकि इस कार का वील बेस क्रेटा के मुकाबले काफी इंक्रीज हो गया है 2760 mm वील बेस होने की विएसे भीतर के हिस्से में काफी बढ हो गया और इसके बाद इन्होंने quarter panel दे दिया है जिसकी वज़े से पीछे की रो में भी जो बच्चे बगारे बैठते उनको दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा हां मैं कार आपको खोल कर नहीं दिखा रहा हूं उसके लिए आप थोड़ा इंतजार कीजिए drive review section में उस panoramic sunroof भी मौझूद है और ground clearance भी अच्छा है चुक्क यह 18-inch के wheel है उसे साब से ground clearance थोड़ा सा improved ही हुआ है door handle pop-up type के हैं इसके उपर जरू एक dull gun metal finish दे रखी गई है और request sensor की आपको driver side मिल जाता है अब बात करते है rear profile से car देखने में कैसी लग रही है rear profile के अगर बात की जाए तो अलकजार में बहुत कुछ बताने को है क्योंकि बदलाओ यहाँ पर बहुत ज़्यादा देखते है उपर regular की तरह हमेशा shark fin antenna मौझूद है और यह छोटा सा spoiler देखने में अच्छा लगता है उपर ही high mount stop lamp है और defogger wiper भी यहाँ पर मौझूद है हाँ सबसे important चीज़ जिस पर मेरा ध्यान है वह है आपके लिए यह tail light यह cluster बदल गया है बदलने के बाद मुझे यह normal crater के मकाबले जादा बैता लग रहा है ध्यान से देखे एक एक profile इसकी बिलको अलग है नीचे की lamp के design भी काफी अच्छा है यहाँ पर भी आपको reflect indicators मिलते है इस तफ आपको reverse light मिलती है यह element बिलकोल अलग नया unique सा है और यह जो अलकजार की basing दी गई है काफी अच्छी लग रही है gun metal finish होने की वएसे इस पर font है वह उभर के आ रहे है और देखने में बहुत good looking लगते है मैं यह नहीं कह रहा कि camera इसको कितने justified अंसे catch कर रहा है ले 360 camera भी मिल जाता है नीचे आपको parking sensors है sit plate यहाँ पर मौझूद है overall बाकी normal की तरह है लेकिन असली बदलाव जो है voice light और यह जो design element है इसमें आपको देखने को मिलेगा और यह really काफी अच्छा लगता है मेरे कुछ footage खराब होने के वहसे मैं बाकी बाते आप से voice over के थू कर ल पैनल मिलता है वह भी high quality का मतलब वह चलते फेते रंग बिरंगे वाले नहीं बहतरी इंडिश्टल इंस्टूमेंट पैनल है drive mode आपको मिल जाते है economic city sport mode जैसे features आपको मिल जाते है ventilated seats front की आपको मिल जाती है पीछे भी आपको wireless charger मिलता है आगे तो मिलता ही है पीछे की seat पर के लिए भी आपको मिल जाता है wireless charger जो कि दोनों captain seat के बीच में रखा गया है rear seat जो कि third row की seat है उस पे भी आपको दो USB port मिल जाते है एक और कमाल की बात है कि उसे आप reclain भी अपनी जववत के अनुसार कर सकत है हाँ थोड़ी seat की उंचाई कम है जिसकी वैसे आपको under thigh support कम लेगा और सायर हम जैसे बड़े लोगों के बैटने की वहाँ पर जगह नहीं है लेकिन कम height के लोग असानी से वहाँ पर बैट कर जर्नी कर सकते हैं middle row बहुत शांदार है उस पर आपको self review मिल जाती है ताकि आ टॉप पे काम करना चाहें तो आप कर सकते हैं और हर row में आपको USB port मिल जाते हैं यह एक बड़ा plus point है और जो front में normal features available है music system के बोस वाले वो आपको यहाँ भी बिलेंगे लेकिन हमने बोस की branding कहीं नहीं देखी जिसे लेकर मैं अभी थोड़ा confusion क्या यह बोस के speaker है या फिर normal speaker है अभी यह confirm नहीं है लेकिन मेरा यह मानना है कि जब क्रेटा में मिलते हैं तो इसमें भी मिलना ही चाहिए एक और चीज़ है जो lower variant है उसमें आपको 17 इंच के alloy wheel से मिल ले हैं हां door trim पर वहाँ पर plastic का इस्तमाल किया गया है जबकि top end variant में door tip के उपर थोड़ा लगर का भ वही इसका सबसे ज़्यादा बिकने वाला variant होगा और जो भीतर की बातों को देख के भीतर जाक कर समझ में आया वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ जो drive करते समय समझ में आया वो आपके साथ शेयर कर देता हूं सीटे बहुत comfortable है इस्पेसियस भी लग रही है मुझे न अभी छोटे driving experience में जो मैंने शेयर किया वो आपके साथ शेयर करता हूँ लो स्पीड राइड बहुत अच्छी है इंजन बिलकुल noise नहीं करता यह नया टू लीटर का इंजन बहुत ही शांदार है थर्ड जनरेशन में काफी refined हो गया है और पावर तो बहतीन है ही अगर इंगेजमेंट बना के रखती है लेकिन जब इंजन साथे तीन हजार आर्पीम से उपर चला जाता है तब यह जहू और डीबल कह सकते हैं उससे पहले बहुत अच्छी इंगेजिंग है कहीं पर भी noise हमें disturb नहीं करती है हैंडिलिंग काफी अच्छी थी हाला कि कार में बडी रोल है क्योंकि हमने इसे पहाड़ों पर चलाया है कई बार चुठाई पर कई बार नीचे उतरते समय और हवेसा यह फील किया कि यह काफी अच्छा पर्फॉर्म कर रही है मैंने इसे 100 की स्पीड तक आराम से चलाया है हाला कि यह 10 किलोमीटर 9 किलोमीटर की रैड काफी कम थी लेकिन इसी पर ही मुझे सब कुछ टेस्ट करना था तो मैंने एक बार सौकी स्पीड भी टेस्ट करके देखी है टर्ण पर काफी अच्छे कॉन्फिडेंट पर आप रहेंगे कोई शिकायत नहीं होगी बाकी मैं फुल ड्राइविंग एक्सपीएंस पर ही आपके साथ सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा MID के अमसार मुझे 10 किलोमीटर पर लीटर की फ्यूल इफिसेंसी दिये पहाड़ों पर चलते समय जब कि टेस्टिंग ट्रैक था वो अगर मुझे नॉर्मल सिटी में चलना पड़ेगा तो साथ यह 10 से 12 की फ्यूल इफिसेंसी आराम से प्रोवाइट कर देगा मैंने चलाया है केवल 2 लीटर पेट्रोलियन डीजल के बारे में अभी कोई बात नहीं कर सकूँगा और हाइवे के भी फ्यूल विसेंसी के बारे में अपने कमेंटर रिजाव रखूँगा जब मैं मीडिया डायव में आपके साथ सारी इंफॉर्मेशन शेयर करूँगा कॉंक्लिजन में क्या बात की जाए अलकजार के बारे में देखिए अभी यह कार मैं आपको पूरी तरह से दिखा नहीं पाया हूँ इस लिए कुछ जानकारिया है जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ यह टॉप के टू और थी वर्येंट में ही आएगी यानि लोवर वर्येंट इसके नहीं आएगे दूसरी चीज नया इंजिन जो टू लीटर इंजिन है थर्ड जनरेशन ने पहुंच गया है और बहुत ज्यादा रिफाइंड है सबसे बड़ा ट्रंप कार्ड वही है हाँ डीजल इंजिन मौझूद है जो क्रेटा में भी सर्विस देता है 115 PS वाला और वह है इंजिन भी इंडियन को काफी पसंद आएगा खास्तों से वह जिन्हें डीजल कार चाहिए कीमत का अंदाजा लगाना थोड़ा मुश्किल है लेकिन मेरा मानना है कि साइद यह 13 लैक रुपीज से सुरू होकर और 19 लैक रुपीज के प्राइस ब्रैकेट तक जाएगी उसे साब से काफी अच्छा ऑप्शन रहेगा क्योंकि कार काफी फुली लोड़ेड है और मेरे साब से साइद समझदारी रहेगी अगर आप इस कार का वेट करना चाहते हैं कार के माई मन्त में लाउंच होने की संभावना देख रही है हाँ यह प्री प्रडॉक्शन वेरियंट है लेकिन इसे प्रोट्योटाइप कहना गलत होगा मैंने इसे डिटेल में चलाया है समझा है और मैं अपने एक्स्पियेंस से कह सकता हूं आपको इस कार का वेट करना चाहिए अगर आप एक 7-seater का इंतिजार कर रहे हैं यह information कैसी लगी बताएगा नीचे comment section पर और वीडियो कैसा लगा उम्मीद है पसंद आया होगा तभी तो आपने यहां तक देखा है तो like करने में कैसा संकोच नहीं पसंद आया है डिस like कर सकते हैं लेकिन सोचिए अतनी भूले मुलाकात होगी क्या पता इसी के drive review वीडियो के साथ देखते रहे है आस्क कार गुल